दोस्तों, आज हम कवर करेंगे इंडियन टी ट्वेंटी लीग का मैच नंबर दसवां, जो खेला जाएगा आरवीसी और वर्सेस के के आर का बीच, और ये खेला जाएगा इंडियन समय अनुसार आज ही शाम को साढ़े सात बजे। ये जो मुकाबला खेला जाएगा ये दसवां मुकाबला होगा। अभी तक में कुल नौ मुकाबला खेल चुका है, ये होगा दसवां मुकाबला। दसवां मुकाबला जो होगा, इस मुकाबले में कौन सा टीम स्ट्रांग है, कौन सा टीम कमज़ोर है, साथ ही साथ पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, क्या बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच। अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन चलेगा और कौन सा बैट्समैन फ्लॉप्स होगा। अगर बॉलिंग पिच है तो कौन सा बॉलर चलेगा और कौन सा बॉलर फ्लॉप्स होगा। अगर बैलेंस पिच है तो कौन सा ऑलराउंडर चलेगा, कौन सा ऑलराउंडर फ्लॉप्स होगा। साथ ही साथ ये भी बताएंगे आपस में हेड टू हेड रिकॉर्ड कितने खेले हैं, मतलब हेड टू हेड रिकॉर्ड कितने मैच खेले हैं, कितने कौन सा टीम जीते हैं, कितने कौन सा टीम हारे हैं, स्ट्रॉन्ग कौन सा टीम है, क्या स्ट्रॉन्ग आरवीसी है या केकेआर, दोनों के कॉम्बिनेशन में इस वीडियो के माध्यम से पूरा बताएंगे। साथ ही साथ पिच रिपोर्ट बताएंगे, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच। अगर बैटिंग पिच है तो कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे दें, अगर बैलेंस पिच है तो कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे दें, सारा डिटेल्स इस वीडियो में बताएंगे। और ड्रीम कार्ड यूनिक के साथ साथ रिक्सी टीम भी बनाएंगे। अगर आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग जो भी लीग खेलते हैं तो हर एक लीग के बारे में बताएंगे। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। देखिए यहाँ पर सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में आपको छः विकेट कीपर हो जाएगा। पहला विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पर आ रहा है पी एस्टिल। भाई ये ओपनर है, आप भी जानते हैं ये ओपनर है केकेआर की तरफ से। एक मुकाबले खेले हैं, 50 रन मारे हैं, जिसके कारण 77 पॉइंट दिए हैं और सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई हो गया है। बैट्समैन की दृष्टि से काफ़ी अच्छे हैं और ये कभी भी हिटिंग कर सकता है। दूसरा मैं लाइनअप में नाम शामिल है दिनेश कार्तिक का। भाई दिनेश कार्तिक का भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, दो मुकाबले में अच्छे खासे प्रदर्शन किया है नीचे उतरने के बावजूद भी। अब तीसरा विकेट कीपर में लाइनअप में तो नाम शामिल नहीं है, अगर बाय चांस हो सकता है। इस टीम का अगेंस्ट से हेड टू हेड मुकाबले एक मुकाबले खेले हैं, एक मुकाबले में सैंतालीस रन मार के गए हैं। यानी इस टीम का अगेंस्ट एक मुकाबले खेलने का मौका मिला है, एक टीम में सैंतालीस रन मार के गए हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं ए राज, भाई ए रावत। ये ए रावत रिसेंट के मैच में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्म कर रहा है। तीन नंबर में इनका बैटिंग ऑर्डर आता है, काफ़ी लाजवाब है। अब ये जितने विकेट कीपर है इन सब विकेट कीपर का अच्छे रिकॉर्ड है। और इन सब विकेट कीपर में बारीकी से समझना, अगर आप लोग स्टेप बाय स्टेप नहीं समझेंगे तो आप लोग कुछ समझ में नहीं आएगा, इसीलिए आप लोग स्टेप बाय स्टेप और बिना स्किप किए इस वीडियो को देखना। अगर आप लोग स्किप कर कर देखेंगे, भगा भगा कर देखेंगे, जल्दीबाजी में देखेंगे तो आप लोग को कुछ प्रॉफिट नहीं होने वाला है। चलिए यहाँ पर बैट्समैन सेक्शन में बात कर लेते हैं। यहाँ पर बैट्समैन सेक्शन में आ जा रहा है विराट कोहली। भाई विराट कोहली का रिसेंट के फॉर्म इस ग्राउंड पर अच्छा है और केकेआर की तरफ से दो मुकाबले खेले हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन कर रहा है। डिप्लोसी जो है इस टीम का अगेंस्ट खेला नहीं है, हो सकता है सिलेक्शन परसेंट दोनों को हाई है और विराट कोहली और डिप्लोसी में से आप लोग को किसी एक के साथ जाना होगा और क्यों जाना होगा, किस रीजन से जाना होगा, ये भी बताएंगे। अब बात कर लेते हैं सैयर। भाई सैयर का लाइनअप में नाम चार नंबर में शामिल है। सैयर कभी अच्छे स्कोर करता है, कभी लो स्कोर करता है, लेकिन रिसेंट के मैच में खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है। रिंकू सिंह सात नंबर में अभी लाइनअप में नाम तो शामिल है, लेकिन सात नंबर में है। अगर टॉस होने के बाद रिंकू सिंह का ओपनर आएगा या चार नंबर में आएगा तो रिंकू सिंह एक अच्छा बैट्समैन है, रिकॉर्ड भी काफ़ी लाजवाब है। अब बात कर लेते हैं नीतीश राणा। भाई नीतीश राणा एक मुकाबले खेले हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन किए हैं, खास नहीं। बी लेस खास प्रदर्शन नहीं किया है, लाइनअप में तीन नंबर में नाम शामिल है केकेआर के। अगर मनीष पांडे खेलता है तो इसे अपने टीम में जरूर किया जाए, डर्म कार्ड यूनिक होगा। आर प्रेडेटर अच्छा खासा रिकॉर्ड है, लेकिन फिर भी नीचे उतरता है, अच्छे खासे प्रदर्शन किए हैं। अब यहाँ पर देखिए इन्हें आप एम एल जो है रिसेंट यानी बैकअप प्लेयर के रूप में रहेगा, अच्छा खासा प्रदर्शन करेगा। देखिए ये जो बैट्समैन है इनका रिकॉर्ड अच्छे हैं, जिन जिन बैट्समैन को मैं बताया हूँ इनका रिकॉर्ड अच्छे हैं। अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में आने से पहले मैं आप लोग को पिच रिपोर्ट बता देते हैं। पिच रिपोर्ट जो है बैटिंग पिच है, गुड पर प्रेशर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात करें तो यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ पंचानवे बना है। ये venue match under stadium Bengaluru में खेला जाएगा। देखिए यहाँ का जो बेंगलोर है मेरे हिसाब से हाई स्कोर की बात करें तो दो सौ बारह बना है, लो स्कोर की बात करें तो निन्यानवे पर ऑल आउट हो गया है। ये ना तो बैटिंग पिच है ना तो बॉलिंग पिच, ये बैलेंस पिच है। और यहाँ पर करीबन आज तक जितने भी मुकाबले हुए हैं हाई स्कोर के साथ साथ विकेट भी मिलता है, लो स्कोर के साथ साथ विकेट भी मिलता है। और यहाँ पर देखिए आप बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में ग्लेन मैक्सवेल। भाई ग्लेन मैक्सवेल का सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है, तिरानवे पॉइंट, लेकिन बैट्समैन की दृष्टि से काफ़ी अच्छे हैं और पार्ट टाइम बॉलिंग भी करता है। इस टीम का अगेंस्ट रिसेंट के एक मुकाबले खेले हैं, एक विकेट निकाला है। अब यहाँ पर आंद्रे रसल का भाई रिकॉर्ड की बात करें तो इस टीम का अगेंस्ट हेड टू हेड अच्छे प्रदर्शन किया है।
उससे पहले मैं आप लोग को बता देता हूँ, तीन साल पहले का रिकॉर्ड जो है दोनों टीम आपस में पाँच मुकाबले जीते हैं। पाँच में से आरवीसी जो है वो एक मुकाबले खेले जीते हैं और जो है केकेआर यहाँ पर चार मुकाबले जीते हैं। यानी केकेआर काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है इस टीम के तुलना में। अब बात कर लेते हैं ग्राउंड पर। यहाँ पर बात करते हैं ग्राउंड पर कुल मिलाकर 18 मुकाबले हुए हैं। 18 मुकाबले में से जो है बैटिंग फर्स्ट करने वाला सात मुकाबले जीते हैं, बैटिंग सेकंड करने वाला नौ मुकाबले जीते हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाला सात और बैटिंग सेकंड करने वाला नौ मुकाबले जीते हैं। कहीं ना कहीं फर्स्ट इनिंग और या सेकंड इनिंग में बैटिंग करना दोनों इनिंग में आसान होता है, दोनों इनिंग में आसान होता है, दोनों इनिंग में बैट्समैन को सपोर्ट करता है, अच्छे खासे बॉलर विकेट ले सकता है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल का लाइनअप में नाम शामिल है, अंदर का नहीं है। सुनील नारायण दो नंबर में बैटिंग करेगा, खास प्रदर्शन नहीं किया। कोलमन ग्रीन का रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन इस टीम का अगेंस्ट खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं, यहाँ पर आर सिंह का भाई लाइनअप में नाम शामिल है, ये के के का ऑलराउंडर है, एक मुकाबले खेले हैं, अच्छे खासे विकेट निकाले हैं, जिसके कारण लाइनअप में अभी भी नाम शामिल है। और ये पाँच जो है ऑलराउंडर में है। अब बॉलर सेक्शन में आने से पहले हेड टू हेड अभी तक में हेड टू हेड मुकाबले कितने खेले हैं अभी तक में, अभी तक में हेड टू हेड मुकाबले दोनों टीम मिलाकर बत्तीस मुकाबले खेले हैं। बत्तीस मुकाबले में से जो है आरवीसी चौदह मुकाबले जीते हैं, केकेआर अठारह मुकाबले जीते हैं, अठारह मुकाबले जीते हैं। कहीं ना कहीं केकेआर काफ़ी स्ट्रोंग है आरवीसी की तरफ से, और आरवीसी की तरफ से स्ट्रोंग है, कुछ बॉलर अच्छे हैं, कुछ बैट्समैन अच्छे हैं। देखिए यहाँ पर मैं अपने टीम में किसे लूँगा और ड्रीम कार्ड यूनिक के रूम में कौन रहेगा, बॉलर सेक्शन में किसे लूँगा। अगर आप लोग हेड टू हेड लीग खेलना चाहते हैं तो किसे लेना चाहिए, किसे ड्रॉप करना चाहिए। अगर आप लोग हेड टू हेड लीग खेलते हैं तो कुछ प्लेयर ऐसे होते हैं जिनका लाइनअप में नाम नीचे उतरता है और वो अच्छे खासे प्रदर्शन कर कर जाता है। अब यहाँ पर देखिए विकेट कीपर सेक्शन में तीन है। पहला विकेट कीपर के रूप में सेफ विकेट कीपर के रूप में लेना चाहते हैं अगर आप लोग थ्री मेंबर वाले लीग खेलना चाहते हैं या हेड टू हेड लीग खेलना चाहते हैं, टू मेंबर वाले लीग खेलना चाहते हैं, तो आप लोग यहाँ पर पहला जो है पी साल्ट को आप लोग रख सकते हैं। ओपनर आएगा केकेआर का, बैट्समैन की दृष्टि से काफ़ी अच्छे हैं। अब दिनेश कार्तिक को अपनी टीम में जरूर रखिएगा, आरवीसी की तरफ से है। इस टीम का अगेंस्ट किसी भी टीम के अगेंस्ट अच्छे खासे प्रदर्शन कर लेता है नीचे उतरने के बावजूद भी। आर रावत का लाइनअप में नाम शामिल है। इन तीन विकेट कीपर में से आप लोग दो एक जीते लेना है ले सकते हैं और दो एक का आप जो भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। दोनों को सिलेक्शन परसेंट लो है, एक पी साल का हाँ है। अब देखिए मैं जो है ओपनर के साथ जो है स्ट्रॉन्ग टीम है उसके अगेंस्ट मैं थोड़ा टीम बनाऊंगा। मैं यहाँ पर दिनेश कार्तिक आर वेटन को लिया हूँ आरबीसी की तरफ से। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर पी साल्ट को, तीन विकेट कीपर है, मैं तीनों को ले लिया हूँ। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर बैट्समैन सेक्शन में। बैट्समैन सेक्शन में मैं अपनी टीम में विराट कोहली को लूँगा, डिप्लोसी को आज ड्रॉप करूँगा क्योंकि दोनों का सिलेक्शन परसेंट हाई है, इसलिए मैं विराट कोहली को लूँगा। अगर दोनों में से दोनों फ्लॉप्स हुआ तो मेरा टीम अच्छे खासे रहेगा, अगर दोनों में से एक फ्लॉप्स हुआ तो मेरा टीम कंपटीशन लो हो जाएगा। मैं यहाँ पर विराट कोहली को लिया हूँ। विराट कोहली को लेने के बाद देखिए और नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद देखिए मेरा जो है कोई बैट्समैन मेरे पसंद नहीं है और आर सिंह थो, थोड़ा नीचे उतरता है, जिसके कारण मैं अपनी टीम में अभी फ़िलहाल पिक नहीं करूँगा। अब ऑलराउंडर सेक्शन में आता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन में कोलमन ग्रीन अंद्रसल अगर खेलेगा तो मैं इन दोनों को लूँगा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं सुनील नारायण दो नंबर में बैटिंग करेगा, मैं सुनील नारायण को लिया हूँ। तीन बैट्समैन को मैं ले लिया हूँ। और डर्म कार्ड यूनिक लेना चाहते हैं तो एस सिंघा को आप लोग रख सकते हैं के के आर की तरफ से है। अब ऑलराउंडर सेक्शन में जो है ले लिए हैं। अब बैट्समैन सेक्शन में यहाँ पर ईशांत शर्मा जो अगले मैच में प्रदर्शन नहीं किया है, के शर्मा अच्छा खासा रिकॉर्ड है, खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है। देखिए यहाँ पर मैं एस दयाल जो है एक मुकाबले खेले हैं, दो विकेट निकाले हैं। आज मैं अपनी टीम में जो है मेरा मेन प्लेयर रहेगा के के आर की तरफ से हरित नारायण। हरित राणा अच्छा खासा रहेगा मेरा टीम में रहेगा। मैं अपनी टीम में हरित राणा को लूँगा। डर्म कार्ड यूनिक रहेगा और रिक्सी रहेगा, सिलेक्शन परसेंट लो रहेगा और इस टीम का अगेंस्ट अच्छा खासा प्रदर्शन भी कर सकता है। अब यहाँ पर विजय कुमार को मैं नहीं लूँगा। अरुण जीप से जो है आरबीसी तरफ से एक विकेट निकाला है, इसके जगह मैं वरुण चक्रवर्ती को मैं अपनी टीम में लूँगा। वरुण चक्रवर्ती को लेने के बाद देखिए मोहम्मद सिराज को लूँगा। मोहम्मद सिराज को लेने के बाद देखिए वरुण चक्रवर्ती, मोहम्मद सिराज, अरुण जीप से मेरा जो बॉलर है, बॉलर तीन चार बॉलर लिए हैं, चार बॉलर में से दो डर्म कार्ड यूनिक बॉलर है और दो मिलता जुलता से बॉलर है। अब ऑलराउंडर सेक्शन में मैं तीन ऑलराउंडर को ले लिए हैं। अब बैट्समैन सेक्शन में एक मुझे जो है और पी साल्ट को ले लिया है, तीन बैट्समैन। अब छः पाँच का कॉम्बिनेशन मेरा बन गया है। नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए अब आ जाता हूँ कैप्टन और वाइस कैप्टन। आप भी जानते हैं जिस भी टीम से कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छे परफॉर्म कर गया वो टीम अच्छे खासे रैंक कर जाएगा। देखिए मेरा जो है कोलमन ग्रीन को कैप्टन दूंगा, वाइस कैप्टन के रूप में मैं यहाँ पर सुनील नारायण को दूंगा, क्योंकि कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी अंद्रसल को यहाँ पर विराट कोहली का सिलेक्शन परसेंट हाई कैप्टनसी का है, वाइस कैप्टनसी का अंद्रसल का है, लेकिन अच्छे खासे हाई स्पीड से बल्लेबाजी करता है, इसलिए मैं कैप्टन जो है अलग दूंगा। कोलमन ग्रीन को कैप्टन दिया हूं और पूरे पार्ट टाइम बॉलिंग भी करेगा और वाइस कैप्टन यहाँ पर सुनील नारायण को दिया हूँ। आप चाहे तो वाइस कैप्टन हरित नारायण को दे सकते हैं। मैं सुनील नारायण को वाइस और कैप्टन कोलमन ग्रीन को दिया हूँ। या कैप्टन के रूप में यहाँ पर दे रहा हूँ सुनील नारायण को और वाइस कैप्टन को कोलमो ग्रीन को मैं दे रहा हूँ। सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। ध्यान से देखिएगा, मेरे टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। इस तरह से मेरा टीम का परव्यू रहेगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।